वेल्कम गाइज जेकल ओन जोब चेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आपको पता है कि आपके इंट्रस एक्जाम जैसे कि आपका पेरामेडिकल का हो गया बीएस नर्सिंग का हो गया फार्मिस का हो गया उनकी त्यारी हम आपको करवा रहे है राइट और दिन में एक बार आपको बाइलोजिक मिल जाएगा बट अपमारी फिजिक्स और कमेश्टी कंट्यूनियू रहेगी यह सभी के लिए पोटेंट है जो बीएस नर्सिंग का एक्जाम दे रहे उनके लिए भी और जो पेरामेडिकल का दे रहे और जो फार्मिस का दे रहे उन आप देख लेना सूब अप्लोड कर देदा हो केमिस्ट्री वरला रोजना दो वीडियो मिलेंगे आपको मॉर्णिंग में आपको केमिस्ट्री मिल जाएगी और इवनिंग में फिजिक्स ठीक है एक ही बात है तो इसलिए शुरू करते है यह दी फरत्वी की तिर्जिया एक परसेंट तक शिकुड़ी जाए इसका द्रेमान वही रहे तो फरत्वी की सत्व पर गुरुतों के काण तावरण गटेगा बढ़ेगा एक परतिशत तक गट जाएगा या फिर कोई प्रवितन नहीं होगा तो गाईज यह दी फरत्वी की तिर्जिया एक परसेंट बढ़ेगा सिंपल से बात है वह दिखकत ना हो हिंदी मेडियों को भी दिकत ना हो को ठीक है मेनत करने के लिए हम त्यारे जी थोड़ा वीड सावी करेंगे जोट बढ़ेट मिल जत्ने बीज़ेंEst बहुत बंग काई लिए एक डेका पर वन Characom डायरेटी मिल जाएंगे शेम टू सेम तब सब्सक्राइब कि चलो आगए ऑगे एट कि एक दंडेंड चूमक को तीरे धिरे जब एक अनुच्उम के पदार्थ के पास लाया जाता है तो अनुच्उम मेश्चूमक与म फता है निर्बलता से आक्रिकत होता है या पिर अपरवाइद रहेगा बताईए सिंपल दंड चुम्मक चुम्मक वाला चेप्टर तो हाएगा 100% यह जो चुम्मक है न गाइज यहाँ से तो कुशन बनेगा बनेगा 100% बनेगा आपके टॉल्ड में है फिजिक्स में बहुत ही विग्यान में चुम्मक वाला चेप्टर रीड कर लेना इस परकार कुशन आएगे वहाँ अनुचुम्क प्राचुम्क यह इसका राइट ओप सुमझेगा निर्बलता से आकरशित होगा चलो जागे उत्तल दरपन एक आवर्दित परतिविम कब बनाता है वें डज ए कॉन्वेक्स मिरोर फॉर्म ए मैंगिपाई इमेंजेस जब वस्तु एप पर होती है जब वस्तु टू एप से परे होती है जब वस्तु एप और आर के मद्दे होती है यह कभी भी आवर्दित परतिविम नहीं बनाता है उत्तल दरपन एक आवर्दित परतिविम कब बनाता है गाई इसका अंसर हो जाएगा अगर पहले पता है आपको तो टिक लगाओ नहीं है तब भी लगाओ ताकि आपको गल्दिविम दूर हो इसका राइट अप सुन हो जाएगा आपका यह ख़बी आवर्दित परतिविम नहीं बनाता है ठीक है जी एसे कुछन बनते है आपकी नॉलिज के चेक के लिए अब बहुत सारे गाईज क्या करते हैं बहुत सारे स्टुडेंट बहुत सारे टुएप से परेक कर देते हैं यह आपको नहीं करना थोड़ा सा दिमाख लगाना है चलो आगे नियुमिर कर ले एम द्रेविमान एक स्प्रिंग से लटकाया गया है ठीक है और इसकी दोलन के आवर्थी एफ है इस्प्रिंग को दो बराबर हिस्सों में काट काटा जाता है और समान द्रेविमान को इस्प्रिंग के दो टुकड़ों में एक से लटका दिया जाता है द्रेविमान के दोलन क्या वर्थी होगी बहुत अच्छाए कुसन इस्प्रिंग मान लो कोई भी M3 मान की ठीक है कोई भी भार लटकाय जाता है ठीक है इनसे कोई भी M3 मान है ये मान लो M इसको इस्प्रिंग से लटकाय जाता है और इसकी दोलन क्या औरती F है इस्प्रिंग को दो बराबर हिस्सों में काटा जाता है यह कार्ड दिया इसको एक किसा है और एक किसा है ठीगे और समा द्रेव महन को स्प्रिंग के दो टुकड़ों में से एक से लटका दिया जाता है ठीगे द्रेव महन के दोलन के आवरती होगी बताईए आवरती पे क्या पेट पड़ेगा गाई पढ़ाऊगा न आपने क्योंकि आपके क्यूशन 11 से भी बन सकते हैं दो चार क्यूशन तो आपका फर्ज बनता है कि तोड़ा सा नोलेज 11 का भी होना चाहिए ज़्यादा तर टॉल्ट से आएंगे बट कुछ क्यूशन 11 से भी आएंगे इसका राय टॉप सुनों जाएगा गाईज आपका अंडरो टुएप ठीग है आपके भी आगे आगे आउगा अंसर देखेंगे गाईज पिजिक सोल केमेस्टर का तो यह पंड आए कि आपको फोर्म ले नियम जितने में आके फ्रिंस वेल से वह आपको पता होने चाहिए लिप्ट में खड़ा एक वेक्ती तावरण एक के साथ उपर की ओर बड राय वेक्ती का आबासी वजन होगा वास्तिविक वजन से कम वास्तिविक वजन से अधिक यहों सज़त परिवरत अंसील शुन्ने वास्तिविक वजन से अधिक यहों निश्यत मान के साथ तो राय ट वजन से अधिक और निस्यमान के साथ चलौ आगे का एक ट्रांजिस्टर के सामाने एमिटर विν्याश स्में धारा लुद्धी एक से अधिक है क्योंकि Harrison डिभांग ट्रांजिस्टर जानते हुना मैं ट्रांजिस्ट्र ड्रायवड क्या寇ट इस पर गईश डेखाँ होगा आपने कभी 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 तू देखाischen देक्ब का कुछ कुछ यह बिले बिले एक सा होता है इसा कुछ और थ्री वायर्स होता है उसको ट्रांजिस्ट बोलते हैं इसका राइट अप समझेगा आपका कि ठीक है ऑप्शन कि थर्ड वाला चलो आगे यह थोड़ा निमेरिकल बढ़ा है यह देखिए बीस किलोग्राम द्रेवान की एक कॉलाकार गेंद सो मेटर उच्छे पाड़ी के सीस पर इस्तिते यह नीचे दो क्यों से लंबा है इसका मतलब डरना मत क्यों से लंबा है तो मतलब इजिए बहुत सारे चीज़ें उन्होंने क्लियर कर दी यह नीचे लुड़क की उचाई पर एक से तीच आदार पर नीचे लुड़कता है गेंद द्वारा प्राप्त वेग दिया गया है यहां पर जी कमान क्या रखना है आपको 10 मिटर सेगेंड यूडर स्कॉर गेंद द्वारा लिया जाने वाला रास्ता गर्सन रहीते हैं तो बताईए इसका वेग आपको बताना है जी यहां पर दिया हुआ है सिंपल से बहुत है गाईच फॉर्मॉल एपलाई कीजिए और पाईए सिंपल इसका राइट आजाएगा आपका 40 मेटर पर सेगी क्वांटम सिंप्या बढ़ने पर एक प्रमॉन के ऊर जास्तर का क्या होता है इस तो इस तो इस दिरहता है एक प्रमॉन का ऊर जा स्तर गड़ता है एक परमौनों का उर्जास्तर बढ़ता है या फिर निमन परमणों सिंख्या के लिए उर्जा, हस्तर और उच परमणों सिंख्या के लिए बढ़ दी quantum सिंख्याज कुछन बन सकता है quantum number इस कराईटों सोजाएएगा आपको एक परमौनों का और जास्तर गटता है ठीक है एक परमौनों का और जास्तर गटता है चलो आगे गुर्णी गती संबव है केवल दो या तीन वीमे गती में केवल एक या दो वीमे गती में केवल एक वीमे गती में केवल तीन या एक वीमे गती में सिंपल केवल दो या तीन वी में गती में चलुआगे एक्जाम नजदी के इसलिए सारे क्यूशन इपोर्टेंट है अगर आपका कोई भी टॉपिक चूप आओगा तो यहां से आपको याद आ जाएगा कि हो यह तो मैंने पढ़ाई नहीं ठीक है सबहन मुख के रूप से इसमें नहीं होता है एक बट्टी के चारो हो रहवा के तापन फिलामेंट लेंप के गिलास को ग्रम करने में या फिर तलसमीर और जलसमीर या फिर पानी के उबलने सबहन मुख के रूप से नहीं होता है अन्गी इसका उप्शन हो जाएगा राइट पिलामेंट लेंप के गिलास को गिरम करने में जो निर्वातित किया गया है इसका राइट उप्शन हो जाएगा चलो जी आगे 16 किलो वाट वाला एक इलेक्ट्रिक हिटर पानी में डुबया जाता है पानी के 100 डिग्री से इंटिग्रेट के इस तरता पान तक पहुचने के बाद 100 डिग्री पर 200 ग्राउं वास्प का निर्मान करने के लिए लिया गया एलवाप्स यान कि ये 540 किलो ग्राम है तो इसका राइट उप्शन क्या होगा फोर्म लाइपलाई कीजिए आंसर पाई ये इसका राइट उप्शन हो जाएगा आपका 210 चलो आगे एक सिधी छवी वस्तु के आकार में दो गुना बड़ी होती है जो 20 सेंटिमेटर वाले वकरताते जाएगे आउतल दरपन का उप्यों कर के प्राप्त की जाती है वस्तु की इस तीजिए गात कीजिए क्यूसर को समझे कि एक सिधी छवी वस्तु के आकार से दो गुना बड़ी होती है जो 20 सेंटिमेटर वकरताते जाएगे आउतल दरपन का उप्यों कर के प्राप्त की जाती है वस्तु की इस तीथी गात कीजिए दरपन के सामने तीन पॉइंट दरपन के सामने 5 सेंटिमेटर दवी तेन सेंटिमेटर दरपन के सामने 6.6 सेंटिमेटर इसका क्रेक्ट और इमान दारी से पहले रप्य कीजिए गाईज क्योंकि आप गई जाम आछुके तोड़ा सा प्रेंट चलाना सीक्षिए आई होप आपने रप्पे किया होगा इसको तोड़ा सा और उसके बाद आंसर मेच किरवाया होगा तो आपका आंसर यही आया होगा दरपन के सामने 5 सेंटिमेटर की दूरी पर नहीं आये तो आप पेस्बूक इन इस्टाग्राम पर बता सकते हो हमें हमें समझ में आया है बताईए दरपन के सामने 5 सेंटिमेटर की दूरी कि वैसे आजाएगा पॉर्मला एपलाई करते हैं आपको कौन सा पॉर्मला लगेगा वहां पर जो पोचा है वह वाला पॉर्मला लगेगा देखो जिसमें जो चीज आपको दे रक्की होना कि यही चीज आए देर की है तो किस तरह हमको मिल सकती है फिर वह पॉर्मला लगाओ ठीक है यही होता है अपसर चलो आगे पेस्बूक निश्टाग्राम का लिंग नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि दुर्मान एम वाला एक गतिमान कंड दुर्मान टू मीटर के दूसरे इस इसका क्रेक टॉप समझेगा आपका आप इसको करोगे तो आजाएगा आपका भी आंसर एट पाइन ठीक है चलो जी आगे समान ने समा योजन के लिए सेट किएगे खगोले दूर देसी की आवर्दन समता बीस है यदि अभी दरसे की पॉकस दूरी कि 1 मेंटर है ने त्रिका कि वंक्स क्चरणी होगी 30 संट इन साथ सेंटी मिर्श पचास संटी मिर्श कितिना बंता है आपके गए अब आप बोले ही सिर्व क्या उता है तो बच्छों अला के सफंगा ना कोई पता है तो लगाू पर रूम्ला इसका right option ने आपका पांच से एंडेमिटर जाए किउसन मिलते रहेंगे like आप मिलते रहेंगे तो आपको भी कुशन मिलते रहेंगे उसमें कौन से सक्क्रिप्स के बात है और ये भी कुशन कम लग रहे हो तो एक और चलने जीक के MCQM के यहाँ पर भी आप पे जिस कमेश्टे बाइलोजी के क्यूसंद पास सकते हो रोजाना इसका लिंक नीचे देवार डिस्क्रिप्शन में यह भी हमारे चैनल ठीक है यहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे क्यूसंद रोजाना तेन सेंटीमेटर और माइनस टॉन्टी सेंटीमेटर पोकस लंबाई वाले दो लेंज संप्रंग में रखे हैं अनन्द पर रखे वस्तों का परती भी दूरी पर समय जंद्वरा निर्मित होगा कितनी दूरी पर 20 सेंटीमेटर 10 सेंटीमेटर 30 सेंटीमेटर या फिर इंफानाइट क्या होगा अंसर इसका गाईज आपको बताने था है कि आपका मैंड भी तो काम करें ना अगर हम इसको रीड करके हम इसका उप्शन बोलके हम यह आंसर फॉर्मिल सब कुछ देंगे तो आपका मैंड काम क और कौन से के चकर में बहुत सारे फॉर्मिले वेसे आद हो जाते क्योंकि आप सारे फॉर्मिले देखोगे तो उनका रिविजिन होता है तो यह टेक्निक बहुत इफेक्टिव है अननत पर रखे उस तका परत्वियम दूरी पर समय उजिंद्वारा निर्मित होगा कितनी करे एले झाले झाले